नमस्कार सज्जनों एवं देवियों, Desi Ayurved में स्वागत है। अगर देख रहे हैं Desi Ayurved चैनल तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन की घंटी को दबा कर नोटिफिकेशन की घंटी को दबा दें। दोस्तों, हम आज चर्चा करते हैं एक ऐसे जड़ी बूटी के बारे में जिसका नाम मुलहठी, मुलेठी, जेठी मधु, मधुयष्ठी, अंग्रेजी में इसे लिकीरिस रूट कहते हैं। मुलेठी दो प्रकार की होती है, एक जल से पैदा होने वाली, दूसरी ज़मीन पर पैदा होती है। दोस्तों, इसे गायक और सिंगर लोग इसका प्रयोग करते हैं। इसके प्रयोग से आवाज़ मधुर, गला साफ होता, स्वर को निर्मल करती है। गुण आयुर्वेद के अनुसार दोनों प्रकार की मुलेठी मधुर, शीतल, भारी, वीरवर्धक, रुचिकर, आँखों को हितकारी, स्निग्ध, स्वर को निर्मल करने वाली, घाव को ठीक करने वाली, मूत्रवर्धक, रक्त पित्तनाशक, बालों को हितकारी और वात पित्त रक्त रक्त विकार, क्षय, ग्लांतिसा, बामन घाव, बात रक्त विष सूजन में गुणकारी होती है। प्रयोग गले के रोग में इलायची और मुलहठी के चूर्ण का प्रतिसारण करने से गले का रोग में लाभ होता है। पाँच ग्राम मुलहठी से पकाए हुए दूध में एक ग्राम घी डालकर सेवन करने से पित्तज्वर भंग में लाभ होता है। मुलहठी को मुंह में रखकर चूसने से स्वरभंग में लाभ होता है। दाह में लाल चंदन के साथ मुलहठी को घिसकर लगाने से दाह मिटती है। खांसी में, सूखी खांसी में कफ उत्पन्न करने के लिए मुलहठी की एक चम्मच चूर्ण शहद के साथ दिन में तीन बार चाटें। उदरशूल में मुलहठी का क्वाथ बनाकर पिलाने से बादी का उदरशूल दूर होता है। एक चम्मच मुलहठी की जड़ के चूर्ण को एक कप दूध के साथ दिन में तीन बार सेवन करने से उदर के घाव ठीक होते हैं। बात रक्त में मुलहठी तथा गंभारी से सिद्ध किए तेल की मालिश करने से बात रक्त में लाभ होता है। श्वास नली के रोग मुलहठी का क्वाथ बनाकर पिलाने से श्वास नलिका साफ होती है और संबंधित रोग दूर होते हैं। ज्वर में मुलहठी, धनिया, मोथा और गिलोय का क्वाथ सेवन करने से पित्त ज्वर दूर होता है। मूत्रदाह में एक चम्मच मुलाठी चूर्ण को एक कप दूध के साथ सेवन करने से मूत्रदाह में लाभ होता है। आज की महत्वपूर्ण जानकारी यहीं पर समाप्त करते हैं। मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ। नमस्कार, Desi Ayurved.